नमस्कार, मैं हूँ प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। सुरंग से बाहर निकले बिहार के पाँच श्रमिकों के परिवार में खुशी का माहौल। 30 नवंबर को बिहार में यहां लग रहा रोजगार मेला। स्कूली छुट्टियों को लेकर एनसीपीसीआर का बिहार सरकार को नोटिस। बिहार रील मेकिंग प्रतियोगिता के विजेताओं की घोषणा। सूर्य कुमार यादव ने बताई तीसरे टी ट्वेंटी में हार की वजह। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सुरंग से बाहर निकले बिहार के पाँच श्रमिकों के परिवार में खुशी का माहौल। उत्तराखंड के सुरंग हादसे में फंसे इकतालीस मजदूरों को बीते दिन सुरंग से सही सलामत बाहर निकाल लिया गया। वहीं इन इकतालीस मजदूरों में बिहार के भी पाँच मजदूर शामिल थे। ऐसे में जैसे ही इस बात की सूचना मजदूरों के परिवार वालों को मिली, उनके चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ गई। परिजनों की आंखें खुशी से झलक गए। मालूम हो कि कई मजदूरों के परिजन टनल के पास ही मौजूद रहे तो वहीं कई मजदूर के परिवार टीवी स्क्रीन पर टकटकी लगाए बैठे थे। बता दें कि सुरंग में फंसे मजदूरों में सारण जिले के एकमा प्रखंड की देवपुरा पंचायत के खजुआन गांव निवासी सवालिया शाह के बेटे सोनू शाह के पिता के द्वारा कहा गया कि मेरा बेटा सुरक्षित निकल गया, इससे काफी खुशी है, लेकिन अब बेटे को कभी वहां काम नहीं करने दूंगा। बिहार के सरकारी स्कूलों के छात्रों और शिक्षकों के लिए मॉडल टाइम टेबल जारी। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा बीते दिन बिहार के सभी प्रकार के राजकीय प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों के लिए मॉडल टाइम टेबल जारी किया गया है, जो एक दिसंबर से प्रभावी होगा। बता दें कि इस जारी मॉडल टाइम टेबल के अनुसार विद्यालय खुलने का समय सुबह नौ बजे निर्धारित किया गया है। इसके बाद प्रार्थना, योगाभ्यास, व्यायाम नौ बजे से साढ़े नौ बजे तक होगा। उसके बाद पहली घंटी साढ़े नौ बजे से दस बजे तक, दूसरी घंटी दस दस बजे से दस पचास तक, तीसरी घंटी दस पचास बजे से ग्यारह तीस बजे तक और चौथी घंटी ग्यारह तीस से बारह दस बजे तक होगी। इसके बाद एमडीएम एवं मध्यांतर बारह दस से बारह पचास बजे तक होगा और फिर पांचवी घंटी बारह पचास से एक तीस बजे तक, छठवीं घंटी एक तीस से दो दस तक, सातवीं घंटी दो दस से दो पचास तक, आठवीं घंटी दो पचास से तीन तीस बजे तक और फिर स्कूल की छुट्टी तीन तीस बजे होगी। बीपीएससी सड़सठवीं मुख्य लिखित परीक्षा को लेकर नोटिस जारी। बीपीएससी सड़सठवीं संयुक्त मुख्य लिखित प्रतियोगिता परीक्षा को लेकर बीपीएससी की ओर से एक नोटिस जारी कर यह जानकारी दी गई है कि अभ्यर्थी अपने रोल नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर की मदद से आज यानी कि 29 नवंबर से 4 दिसंबर 2023 तक आयोग की आधिकारिक website H T T P S colon slash slash online B P S C dot Bihar dot G O V dot in या H T T P S colon slash slash W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in पर जाकर अपना मूल्यांकन उत्तर पुस्तिका डाउनलोड कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीपीएससी उनहत्तरवीं संयुक्त मुख्य लिखित परीक्षा के लिए आवेदन की शुरुआत बीते 27 नवंबर 2023 से शुरू हो चुकी है, जो कि 6 दिसंबर 2023 तक की जाएगी। बिहार रील मेकिंग प्रतियोगिता के विजेताओं की घोषणा। बिहार सरकार के पर्यटन विभाग के द्वारा 1 से 15 सितंबर 2023 तक बिहार के पर्यटन स्थलों के प्रचार प्रसार के लिए रील बनाने की प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था, जिसका रिजल्ट अब जारी कर दिया गया है। बता दें कि विजेताओं की घोषणा विशेषज्ञों की तीन सदस्यीय टीम ने की है। हालाँकि इसमें कोई भी प्रथम, द्वितीय और तृतीय विजेता नहीं है। सभी विजेताओं को सांत्वना पुरस्कार दिया जाएगा, क्योंकि जजों का मानना है कि कोई भी रील वैसी नहीं थी जो सांत्वना पुरस्कार के अलावा इस प्रतियोगिता के पैमाने पर उतर सकी हो। बता दें कि सांत्वना पुरस्कार में पहले स्थान पर रांची के आशुतोष मयंक है, जिन्होंने फूड ऑफ बिहार कैटेगरी में लिट्टी चोखा का रील बनाया था। वहीं दूसरे नंबर पर जमुई के पीयूष केशरी हैं, उन्होंने tourist place of Bihar category में नागी डैम बर्ड सेंचुरी पर रील्स बनाया था। और तीसरे स्थान पर दिल्ली के विभोर चोपड़ा हैं, जिन्होंने हिस्टोरिकल हेरिटेज और बिहार कैटेगरी में बोध गया की खूबसूरती दिखाते हुए रील बनाया था। विजेताओं को पुरस्कार वितरण का समय और तारीख जल्द ही बताया जाएगा। अररिया के आदर्श बने बिहार क्रिकेट अंडर 16 स्टेट टीम के कप्तान। बिहार के अररिया शहर के वार्ड नंबर 14 आश्रम रोड निवासी आदर्श सिन्हा का चयन बिहार क्रिकेट संघ के द्वारा अंडर 16 स्टेट टीम के कप्तान के रूप में किया गया है। बता दें कि अररिया पब्लिक के, के rector doctor B N Jha के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार आदर्श सिन्हा को मेधावी छात्र के रूप में गिना जाता था और यह स्टूडेंट ऑफ द ईयर के विजेता भी रह चुके। मालूम हो कि वर्ष 2022 में आदर्श सिन्हा का चयन विजय मर्चेंट ट्रॉफी के लिए हुआ था, तब आदर्श के द्वारा शानदार खेल का प्रदर्शन दिखाया गया था। इसी आधार पर इनको इस वर्ष यानी कि 2023 में टीम के कप्तान के रूप में चुना गया है। आदर्श की कामयाबी पर बिहार क्रिकेट संघ के जिला संघों के प्रतिनिधि ओम प्रकाश जायसवाल ने बताया कि अंडर 16 में पहली बार अररिया के खिलाड़ी को कप्तान बनाया गया है। यह जिले के लिए गर्व की बात है। इस समय आदर्श नौवीं कक्षा का छात्र है। स्कूली छुट्टियों को लेकर एनसीपीसीआर का बिहार सरकार को नोटिस। शिक्षा विभाग के द्वारा 2024 में होने वाले स्कूली छुट्टियों को लेकर जारी कैलेंडर का विवाद खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। अब इस पर राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग यानी कि एनसीपीसीआर के द्वारा संज्ञान लेते हुए बिहार सरकार को नोटिस जारी कर यह पूछा गया है कि धार्मिक आधार पर स्कूली बच्चों को छुट्टियों में भेदभाव क्यों किया जा रहा। बता दें कि इस सवाल का जवाब देने के लिए एनसीपीसीआर की ओर से शिक्षा विभाग को सात दिनों तक का समय दिया गया है और अगर इन सात दिनों में जवाब नहीं मिलता है तो एनसीपीसीआर की ओर से मुख्य सचिव को तलब करने के लिए समन भेजा जाएगा। मालूम हो कि आयोग के अध्यक्ष प्रियंका कानूनगो के द्वारा कहा गया है कि भारत संयुक्त राष्ट्र के अंतर्राष्ट्रीय बाल अधिकार संधि का हस्ताक्षर करता है और उसके तहत बच्चों को दिए गए सहभागिता के अधिकार के आरक्षण की जिम्मेदारी है। बिहार सरकार के द्वारा छुट्टियों में धार्मिक आधार पर भेदभाव करना अंतर्राष्ट्रीय बाल अधिकार संधि के साथ ही आरटीई का भी उल्लंघन है। बिहार शिक्षक भर्ती चरण दो परीक्षा के लिए रिकॉर्ड तोड़ आवेदन। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित किए जाने वाले दूसरे चरण की शिक्षक भर्ती परीक्षा को लेकर रिकॉर्ड तोड़ आवेदन किए गए हैं।
बता दें कि शनिवार की देर शाम तक एक लाख बाईस हजार सीटों के लिए लगभग साढ़े छह लाख आवेदन किए गए हैं, लेकिन इस बार खास बात यह है कि पहले फेज के मुकाबले इस बार दूसरे फेज में अभ्यर्थियों की तादाद घट गई है, जो करीब एक लाख के आसपास है। एक दफे पहली से पांचवी क्लास के लिए एक दशमलव शून्य दो लाख से ज्यादा एप्लीकेशन आए हैं, जबकि अलग अलग इम्तिहान के लिए भी शिक्षक भर्ती के उम्मीदवारों ने आवेदन दिया है। इस तरह से पिछड़ा एवं अत्यंत पिछड़ा कल्याण विभाग के स्कूलों के लिए भी पचास हजार से अधिक उम्मीदवारों ने एप्लीकेशन दिया है। आयोग के सचिव रवि भूषण ने एक स्थानीय अखबार को बताया कि परीक्षा की तारीख में बदलाव की जानकारी भी वेबसाइट पर उपलब्ध करा दी गई है। 30 नवंबर को बिहार में यहां लग रहा रोजगार मेला। अगर आप बेरोजगार हैं और रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि 30 नवंबर को बिहार के दरभंगा के अवर प्रादेशिक नियोजनालय में रोजगार मेला का आयोजन किया जा रहा, जिसका समय सुबह 11 बजे से दोपहर 3 बजे तक निर्धारित किया गया है। इस बारे में अवर प्रादेशिक नियोजनालय दरभंगा के सहायक निदेशक के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस रोजगार मेला में 400 रिक्तियों पर बहाली की जाएगी। ऐसे में वो लोग जो इस रोजगार मेला में भाग लेना चाहते हैं वह भारत सरकार के NCS portal www.ncs.gov.in पर जाकर अपना निबंधन जरूर करवा ले। हालांकि निबंधन कराने की व्यवस्था आयोजन स्थल पर भी उपलब्ध कराई जाएगी। वहीं अभ्यर्थी आयोजन स्थल पर अपने साथ अपना बायोडाटा, सभी शैक्षणिक प्रमाण पत्र, पांच रंगीन photo, Aadhaar card, PAN card और अन्य प्रमाण पत्र लेकर पहुंचे। बता दें कि इस रोजगार मेला में दसवीं, बारहवीं, आईआईटी समेत अन्य डिग्रीधारी अभ्यर्थी भाग ले सकते हैं, लेकिन उनकी उम्र 18 से 30 वर्ष के बीच होनी चाहिए। सिलक्यारा टनल में फंसे मजदूरों के बाहर निकाले जाने पर बिहार के राज्यपाल ने जताई खुशी। बीते दिन उत्तराखंड स्थित सिलक्यारा टनल में फंसे सभी 41 श्रमिकों को सही सलामत बाहर निकाल लिया गया है। ऐसे में अब इसको लेकर प्रधानमंत्री मोदी समेत बॉलीवुड सेलिब्रिटी के द्वारा भी अपनी अपनी खुशी जाहिर की गई है। इसी कड़ी में बिहार राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के द्वारा भी अपनी खुशी जाहिर की गई। उन्होंने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर लिखा है कि अंत में सुखद समाचार। उत्तरकाशी में सुरंग में फंसे 41 भाइयों को बचाना हम सबको खुशी की घड़ी है। इस बचाव कार्य में जुड़े सभी बहन भाइयों का अभिनंदन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में पूरे देश ने इस आपदा का सामना किया। पटना मेट्रो के लिए गांधी मैदान से टनल की खुदाई इसी सप्ताह से होगी शुरू। गांधी मैदान से पटना जंक्शन मेट्रो स्टेशन के बीच टनल की खुदाई के लिए बीते 19 अक्टूबर को शाफ्ट में टीबीएम नंबर तीन उतारा गया था, जिसकी मदद से गांधी मैदान और आकाशवाणी स्टेशन होते हुए पटना जंक्शन तक एक दशमलव चार पाँच किलोमीटर टनल की खुदाई इसी सप्ताह शुरू की जाएगी। वहीं टीबीएम तीन द्वारा खुदाई शुरू करने के कुछ दिनों बाद जब 60 मीटर की खुदाई पूरी कर ली जाएगी, तब चौथी टीबीएम को शाफ्ट में उतारा जाएगा और उससे खुदाई शुरू की जाएगी। मालूम हो कि मेट्रो के अप डाउन लाइन को बनाने के लिए किसी भी शाफ्ट में खुदाई के लिए दो टीबीएम का उपयोग किया जाता है। यही वजह है कि टीबीएम तीन के बाद टीबीएम चार उतारा जाएगा। बता दें कि मोइनुल हक स्टेडियम में टीबीएम नंबर एक और दो द्वारा पहले से टनल खुदाई की जा रही है, जो कि मोइनुल हक स्टेडियम से पटना विश्वविद्यालय स्टेशन तक लगभग एक दशमलव चार नौ किलोमीटर तक की जा रही।
लैंड फॉर जॉब्स केस में अब 20 दिसंबर को होगी सुनवाई। आज यानी कि 29 नवंबर को जमीन के बदले नौकरी मामले में दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में सुनवाई की गई, जिसमें आरोपियों के द्वारा कोर्ट से दस्तावेजों के लिए समय मांगा गया है। ऐसे में अब इस मामले पर अगली सुनवाई 20 दिसंबर 2023 को की जाएगी। मालूम हो कि इससे पहले इस मामले पर 2 नवंबर को सुनवाई हुई थी, जिसमें आरोपियों के द्वारा चार्जशीट की स्क्रूटनी करने के लिए अतिरिक्त समय की मांग की गई थी, जिसके बाद इस मामले पर अगली सुनवाई के लिए अगली तारीख आज यानी कि 29 नवंबर की निर्धारित की गई थी। बता दें कि इस मामले में आरोपियों की तरफ से पासपोर्ट अदालत में जमा कराया गया है। मालूम हो कि इस मामले को लेकर सीबीआई के द्वारा राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव, बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी, बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव समेत कुल सत्रह लोगों को आरोपी बनाया गया है। प्रशांत किशोर का सीएम नीतीश पर हमला। राजनीतिक रणनीतिकार प्रशांत किशोर के द्वारा एक बार फिर से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जमकर हमला बोला गया। उन्होंने कहा कि बिहार में बालू खनन, शराब के धंधे के साथ प्रशासन बेलगाम है, कोई काम बिना चढ़ावे के नहीं होता। उन्होंने कहा कि इसके लालू और नीतीश कुमार जिम्मेदार हैं, क्योंकि ये दोनों पैंतीस वर्षों से सरकार चला रहे हैं। उन्होंने कहा कि आपस में बैठकर विचार कीजिए कि हमें जात पात, हिंदू मुस्लिम करने वाली सरकार चाहिए या गुजरात जैसा विकास। अभी दल बनाने की समय सीमा निर्धारित नहीं की है, लेकिन यदि अच्छे लोग चुनाव में उतरना चाहते हैं तो हम उनको समर्थन देंगे। उन्होंने कहा कि एक ओर जहां राज्य सरकार बिहार राज्य को विशेष राज्य का दर्जा नहीं देने का रोना रो रही, तो वहीं दूसरी ओर केंद्र की योजनाओं में अपना प्रतिशत नहीं देने के कारण मनरेगा आवास योजना से लोग वंचित रह जाते हैं। उत्तराखंड टनल की सुरक्षा पर जेडीयू ने उठाए सवाल। काफी दिनों की कोशिश के बाद बीते दिन सिलक्यारा टनल में फंसे सभी मजदूरों को बाहर निकाल लिया गया है, तो वहीं अब टनल की सुरक्षा को लेकर जेडीयू की ओर से सवाल उठाए गए हैं। बता दें कि जेडीयू के मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार के द्वारा कहा गया कि सफल ऑपरेशन के लिए मैं सेना के जवानों को धन्यवाद देता हूं। उन्होंने कहा कि उत्तराखंड के पहाड़ी इलाकों के लोगों के द्वारा लगातार विरोध किया जा रहा, वहां प्राकृतिक संसाधनों का दुरुपयोग भी हो रहा, सुविधा के नाम पर लोगों की जिंदगी को जोखिम में डाला जा रहा है, इसके लिए जिम्मेदार कौन होगा? ये बातें राज्य या केंद्र सरकार को स्पष्ट करने की जरूरत है। वहीं इस पर भाजपा प्रवक्ता अरविंद सिंह के द्वारा पलटवार करते हुए कहा गया कि जेडीयू विकृत मानसिकता की पार्टी है, दल बदलू को क्या समझ आएगा कि कैसे बाहर निकाला गया। प्रधानमंत्री की दृढ़ इच्छा शक्ति का यह टनल परिचायक है। सूर्य कुमार यादव ने बताई तीसरे टी ट्वेंटी में हार की वजह। बीते दिन गुवाहाटी में खेले गए तीसरे टी ट्वेंटी मैच में भारत को ऑस्ट्रेलिया से पांच विकेट से हार का सामना करना पड़ा। ऐसे में अब भारत इस मैच में हार के बाद सीरीज में दो एक पर पहुंच गई है। वहीं बीते दिन मिली इस हार पर भारतीय टीम के कप्तान सूर्य कुमार यादव के द्वारा इस हार की वजह बताई गई। उन्होंने कहा कि प्लान यही था कि मैक्सवेल को आउट करना है। जब आप 220 प्लस डिफेंड कर रहे हो और ओस भी हो, तो आपको गेंदबाजों को थोड़ी छूट देनी पड़ती है। मैंने ड्रिंक्स ब्रेक में भी कहा था कि चलो मैक्सी को आउट करते हैं। मैं अक्षर का एक ओवर रोक कर रखना चाहता था। ऋतुराज की पारी बहुत खास थी, वह पारी को बेहतरीन तरीके से सजाते हैं। मालूम हो कि ग्लेन मैक्सवेल के द्वारा नाबाद 104 रन की शतकीय पारी खेली गई और उनके बदौलत ही टीम ऑस्ट्रेलिया को जीत मिली। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी बुधवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपये और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपये प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपये और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपये प्रति लीटर है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ दो रुपये और डीजल पंचानवे दशमलव पाँच शून्य रुपये प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपये और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव सात एक रुपये प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपये और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपये प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव शून्य छह रुपये प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो तीन रुपये प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है रमन कुमार, गोनर शर्मा, भूषण सिंह, शोभा कुमारी, ऋषिकेश शाह, अनवर करीम खान, मोहम्मद अफजल मंसूरी, नौसद अंसारी, जितेंद्र ठाकुर, बाबूलाल मरांडी, रवि कुमार राज, रंजीत मिश्रा, सदुल्लाह पलवी, प्रिया कुमारी, नुनू गोलू कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है आपके अनुसार बीते दिन भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच हुए तीसरे टी ट्वेंटी मैच में भारत के हार की मुख्य वजह क्या रही? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।